आशोले देखून आमार काछे मोने होय छे ओन नानो सिरीजे 20 जे भबे बोलाट देर शाहाद जो करे एखाने एबार एर गड़ो मेर माझे एई 20 थेके बोलिंगेर जोन्नो नोतुन बोले किछुटा शाहाद जो छारा एतो बेशी साहाद जो पावा जाद छे ना मैं चेर फॉलाफॉल जोदी आपनी निजेदेर पॉक्खे आंते चान शेखेत्रे अबुश होई होम एडवन्टेज नीते होवे आम रहा ता कोड़ते पड़ते ना आपने मैच का रिजल्ट किसी ना किसी तरह निकालना है क्योंकि होम एडवन्टेज में तो आपको ये चाहिए देखुन आमर काथे मोने होई बोलार राद चेश्टा कोरेगा थे आमी अनेक दिन पर खेलते नेमेच्छी फले शुरूर दीके चांदो पेते आमार किछुटा शोमाई लेगेच्छे पीचे आशोले एई मोशु में अनेक गरोम थाके जे धरुनेर शाहत जो आमरा बॉलिंग यूनिट हीशे बेपीस थेके आशा कोर छिलाम शेरोकूम शाहत जो आमरा पाई नी निजेदेर जाएगा थेके आमरा निजेदेर शेराटा दावर चेश्टाई कोरे गियाथी आशोले टेस्ट क्रिकेट टेस्ट बॉला होई कारून एकाने आपनार टेस्ट नेवा होई एक जोन बोलार ही शेबे आपना के अनेक बेशी स्रींख खलार मुध्धे थाक्ते होबे एक होन जे मोशूम अबस्षोय अने गरम पूर्चे प्रोचुर बॉलिंग कोरते होच्छे इगरमेर मुध्धे फले स्रींख खलार मुध्धे थाक्ते होबे बोलर ही शे बे धोर जो ठकते हावे, हई तो माधे मुद्धे दूई एक स्पेले भूल कोरे फिलते पारें, रांदी फिलते पारें आशोले, आमार मुने होय आमादेर चिंत धरा छीलो, एई पीसे पेसर रा शाहत जोपाबे, आमराजा आशा कोर छीलाम, शिरोकम आचरों कोर छेना एई पीस, जाखुन आपनी चार जियोन पेसर खालाच्छेन, अबोश्षोई चिंत धरा थागबे एई पीसे पेस आक्रोमन कोर बेन, तबे पीच फेटे छे किना आमी निश्ची तोनोई, घाश आच्छे, निचे किछुटा शुषको आच्छे, बॉल कोर ले, खुब एक्टा शाहत जोपाओ जाच्छेना. कि उपर से तो लग रहे, लेकिन आप बॉल कर आते हो तो इतना ज्यादा आपको नहीं लगता कि युनोँ हेल्प कर रहे. कि उपर से तो इतना ज्यादा शुषको आते हो तो इतना ज्यादा शुषको आच्छेना. कि उपर से तो इतना ज्यादा शुषको आच्छेना. उतना अच्छा रहता है तो आइधिंग अब ये मेरे हाथ में तो नहीं है लेकिंग ये सोचना चाहिए कि हम होम एडवांटेज कैसे ले सकते हैं नसीम विकट को देखते हुए आपको थोड़ी मायूसी हुई कि आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायदा हिल्प करें पैसर्स गो और इतनी हिल्प आपको न मिली और एक लंबा स्कॉर करने में काम याबू अब अब अगलादेश देखे आइ तिंग हॉनस चीजे जो होती हैं आपको इसलिए कहने चाहिए मुझे लगता है कि अब काफी युनों सीरिज हो गए जिसमें इस तरह के पिच्छ मिलें मुझे यह लगता है कि इस पिच्छ मैं उन्हें पूरी कोशिश की ते कि यह अच्छी हो बालिंग के जादा हेल्प नहीं पिच्छ से मिलता है तो आइ तिंग अब मेरा नहीं ख्याल लेकिन मुझे लगता है कि अब हमें यह सुचना चाहिए कि हम किस तरह होम एडवांटेज का जो है वो ले सकते हैं क्योंके आपने मैच का रिजल किसी तरह निकालना है क्योंके होम एडवां का लगता है कि पिच का कितना कसूर था और पूर एग्जिक्यूशन का कितना कसूर था बोलर्स की तरफ से और और अलसो 705 डिलिवरीज पेसर ने कराई हैं से निक्स में तो वर्क लोड मैनेजमेंट के इसाब से कितना बुरा है देखे मेरे खियां से बॉलर्स ने एफट क के लिए हैं और आइटिंग देखें पिच में मेरे खियाल से जिस तरह का मौसम है बहुत गर्मी है और सबने अफट अपने की हैं लेकिन इतनी ज्यादा है हमें इस बॉलिंग यूनिट नहीं मिले जितना हम एक्सपैट कर रहे थे हैं और बाकी मेरे खिया से सबने बेस्ट किया नसीम अजर भाई कल कह रहे थे कि आम टूल आखरी दस बार आउवर में हमने अजब बोलिंग यूनिट अपना डिसिप्लिन थोड़ा लूज कर दिया तो मैं आप भी स्टार्ट जिस तरह कल आपने किया था पहले आप वान एन ओवर पहले दस और में सिर्फ दस रन थ है एंड पर जड़ा एक्सपेंसिव हो गया तो यह किस तरह आप अगरा बात करें तो टूर्ट दी एंड क्या हो रहा था वाजर जस्ट के लंबा दिन था और मुश्किल दिन था पिच का मसला था या वो ज्यादा अटाक का रहे थे देगे टेस्स क्रिकेट को इसलिए टेस का जाता है कि आपके हर चीज के टेस्ट होते हैं और इस बोलर आपको बहुत ज़्यादा डिसेप्लन होना पड़ता है प्रेशन के साथ क्योंकि जिस तरह का मोसम था अबिसली गर्मी थी लेकिन यह है कि आपके पास इतना मार्जन नहीं होता बुरे बॉल के कि आप कोई भ आपके अंदर जितना सबर होता है वो करके एक टाइम पर आपसे भी गलतिया हो जाती है तो वो चीजों मुझे लगता है कि एक दो स्पेल ऐसे थे बीज में जो हमने तोड़ी से उसमें मिस्टेक की है उसके वाज़े से तोड़ी से रूज ज्यादा लिए असलाम अलेकुम नसीम अर्फा फिरोस फ्रम जियो न्यूस नसीम ये बताएं कि आपने पिच को जो हो बनते हुए देखे चार रोज गुजर गए हैं उसमें क्रैक्स भी जो नजर आ रहे हैं बंगलादेश के पास जो हो स्पिनर्स हैं मेधी और शाकिब जो एक जैनून स्पिनर उनने कह सक कि इस पिच में फास बोलर को हेल्प यूनो मिलेगी और ज्यादा मिलेगी लेकिन जिस तरह मैं एकस्पेक्ट कर रहा था शायद उस तरह का भी नहीं था क्योंकि चार फास बोलर के साथ जाना तो आपका माइन सेट ही होते है कि आपने फास बोलिंग के साथ अटेक करना है और मेरा नहीं ख्याल कि इतना ज्यादा ब्रेक होगा इस पिच पे क्योंकि जिस तरह इस पे गास है और गास यह के अंदर से पिच बहुत ड्राइव है जिसके वज़ज़ से बॉल इतना अच्छा वो गास का हैल्प नहीं मिलना क्योंकि उपर से तो लग रह लेकिए